नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विवेक भारत द्वाज आप देख रहे हैं हमारे चनल टेक्नलोजी विद विवेक जहां मैं मोबाइल और कम्पूटर टेक्नलोजी से जुड़े हुए काफी सारे वीडियोस लेकर आता रहता हूं अगर आप हमारे चनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को ज़रूर पैस कीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन जल से जल मिल सकें आयो दोस्तों आज जो वीडियो लेकर आए हैं आपको बताएंगे कि किस तरीके स आप जो है मॉनिटाइजिशन ओन होने के बाद एड्स को जो होता है अपने वीडियो पर एड्स को कैसे लगा सकते हैं कैसे आप चाहते हैं कि आपको भी जो है यह एड और ब्रेक के माथ्यम से इंकम शुरू हो जाए दोस्तों इसकली करना क्या होता है यह जो आपको अप्लोड करते हैं यह आपको ओप्शन देख रहा है अपलोड वीडियो हमारे पास content में एक वीडियो अपलोड पहले से है हम उसके बारे में आपको जानकारी देंगे यह देखिए दोस्तों हम ने यह जो वीडियो बनाया है हम इसको एडिट पर जाएंगे हमने इसको नहीं रहता है डेटेल वीडियो एलिमेंट चेक्स और विजिवलिटी लेकिन जिसका मोनेटाइशन ओन हो जाता है उसके यहां पर मोनेटाइशन का भी यह ऑप्शन आने लगता है दोस्तों और आपको यहां पर जब आप नेक्स्ट करते हैं डिटेल्स भरने के बाद तो दे देंगे अब दोस्तों आप यह जो नीचे देख रहे हैं यह देखिए टाइप सब्सक्राइब लिखा हुआ है इस तरीके से यह पांस तरीके से आपको एड यहां पर दिखता है यह डिस्प्ले जो कि आपको यहां राइट बॉटम में राइट टॉप पर दिखता है ओवर जिनका प्रीमम एकॉंट नहीं है पर देखते हैं किसी वीदियो कौन करने से पहले पांच सेकंड तक व वीदियो को Heil को हिपना हिख पांचBe will show होता है दोस्तों वो भी यहां पर आप लगा पाएंगे इसी के साथ यह हो गया दोस्तों non-skippable video ads जो की 18 या 20 second का या जितने 20 second का जो video होता है दोस्तों इसे हमें पूरा ही देखना पड़ता है और हम जो है इसको यहां से skip नहीं कर पाते हैं और video जब खतम होता है इसके बाद ही आपका video शुरूव होता है इसी के साथ दोस्तों नीचे जो option दिये हुए हैं ये भी हम आपको समझा देते हैं location of video ads only videos longer than 8 minutes are eligible for ads during video आपने दोस्तों देखा होगा कभी-कभी कुछ video होता है जिनमें वीडियो के बीच में भी 7-8 minutes बाद 10 minutes बाद 2 minutes बाद add आते हैं अलग-अलग time पर add आते हैं तो दोस्तों वो वीडियो हमेशा 8 minutes से बड़ा होगा 8 minutes से जब वीडियो बड़ा होता है तो आप यहाँ पर जो mid rules देख रहे हैं during video mid rules आप यहाँ पर select करके manage कर सकते हैं और दोस्तों आप खुद भी यह तैय कर सकते हैं कि आपको video जो है किस section में लगाना है कहाँ पर लगाना है और कितने time बाद लगाना है यह आप इस तरीके से तैय कर पाएंगे और अगर दोस्तों आपका 8 minute से चोटा video है तो अब before video और after video और जो है automatic जो video process होती है YouTube की वही आपको follow करनी होगी आप अपनी मर्जी से कोई भी video कहीं पर put नहीं कर पाएंगे अगर 8 minute से चोटा video आपका है तो तो दोस्तों यही process होती है monetization on होने के बाद इस तरीके से देखी यह जो यहाँ पर टेक लगा हुआ है यह आप जहाँ पर check और uncheck कर देंगे आप जो भी video एड लगाना चाहते हैं और दोस्तों जो suggestion होता है being a YouTuber वो यही होता है कि यह सारे ads पर आप टेक रहने दीजिए जितने भी ads हो जहां से भी ads आएंगे जितना भी पैसा आएगा वो आप लोग लिए अच्छा ही है उसमें कोई बुराई नहीं है इसलिए दोस्तों यहाँ से इस तरीके से आप सभी enable रखेंगे और देन आप अपने वीडियो को जो है आँगे चलके process करेंगे मैं आशा करत आया होगा इस वीडियो को जाता श्यादा शेयर कीजिए कमेंट कीजिए कमेंट के मातने समय पता ही आपको वीडियो कैसा लगा चैनल को subscribe कीजिए मेरा नाम है बिवेक भारत द्वाच थैक्यू